एक के बाद एक धुआदार शॉट्स लगाने वाली इस लड़की का नाम है रेनुका रेनुका महस 11 साल की है और पांचवी कक्षा में बढ़ती है अपनी शानदार बैटिंग से गाउं वालो को खुश करने वाली रेनुका अब देश भर में जाने जा रही है आली में रेनुका का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वालो हुआ इस वीडियो में देखा जा सकता है कि रेनुका एक के बाद एक कैसे शानदार शॉट्स लगा रही है इस वारल वीडियो को देखकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया ने भी उसे प्रूथ साहित करते हुए क्रिकेट का पूरा किट भिजबाया है आईए अब आपको बताते हैं 11 साल की धुआतार खिलाडी के बारे में रेनुका पारगी प्रताबगर जिले के धर्यावाद इलाके की पीपलिया पंचायत के रामेर तलाब गाउं की रहने वाली है रेनुका रामेर तलाब गाउं के राज़किये प्रात्मिक विध्याले की पांच भी कक्षा में बढ़ती है रेनुका की घर के आर्थिक हाला ठीक नहीं है रेनुका एक मजदूर दमपत्ती की बेटी है जो की पिछले 10 साल से गुजरात में मजदूरी कर रहे हैं रेनुका और उसका भाई गाउं में अपनी 80 वर्षे दादी के साथ एक जोपड़ी में रहते हैं माता पिता मजदूरी करके जो पैसा भेजते हैं उससे घर का गुजारा बामुश्किल चलता है ऐसे में रेनुका को घर की जिम्मेदारी भी संभालनी पड़ती है जंगल से चाहे लकडी लाना हो या फिर घर के छोटे बड़े काम रेनुका पूरी जवाबदारी से इन सभी कामों को संभालती है घर की इतनी जिम्मेदारी होने के बावजूद भी रेनुका का क्रिकेट के लिए पैशन कम नहीं होता स्कूल के तौरान हाफ टाइम हुए फिर खाली पीरेड रेनुका क्रिकेट की प्राइक्टिस करना नहीं चूपती रेनुका की क्रिकेट के प्रतीस रुजान को देखते हुए स्भूल के शिक्षक ईश्वर आमेलिया खाली समय में उन्हें क्रिकेट की ट्रेनिंग देते हैं रेनुका की इस धुवादार पफॉर्मेंस से बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सतिश पुनिया भी बड़े प्रभावित हुए। उन्होंने अपने ट्मिटर हैंडल पर रेनुका का फोटो शेयर किया और उसे शुपकामनाय भेजी। सतिश पुनिया ने लिखा, मुझे बेहत प्रसंदता है कि बिंदा शौट खेल रही प्रताबगर की बेटी रेनुका को भी क्रिकेट किट मिल गया है। बेटियां खेलेंगी और आगे बढ़ेंगी तो समाज और देश का स्वाभिमान बढ़ेगा। बेटी को उजवल से 14 वर्ष ये मूमल महर का भी ऐसा ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारिल हुआ था। इस वीडियो में मूमल सूरे कुमार स्टाइल में चौके छक्ये लगाती हुई नज़र आ रही थी। इस वीडियो को देखने के बाद मूमल को केवल राजनेतिक जगत ही नहीं बलक की खेल जगत के कई दिगजों से सरहाना मिली थी।